मंडी नगर निगम के नेला वार्ड के अधीन आने वाले क्षेत्र में भूस्खलन से कल्यार गाँव के 11 घर खतरे की जद में आ गए हैं। बीते माह भारी बारिश के कारण इन भवनों के आगे लगती जमीन धंस गई, जिसके कारण घरों में बड़ी दरारें आ गई हैं। प्रशासन के द्वारा प्रभावित भवन मालिकों को फौरी मदद के तौर पर तिरपाल मुहैया करवाई गई है, लेकिन तिरपाल समस्या का समाधान नहीं है। प्रभावितों का कहना है कि इनके भवनों को खाली करवा दिया गया है और वे अपने रिश्तेदारों के घरों में रहने को मजबूर हैं। प्रभावितों की सरकार व प्रशासन से मांग है कि जल्द से जल्द डंगा लगाकर उनके भवनों को सुरक्षित किया जाए।
मैंने इतने साल सरकारी सेवा करने के उपरांत ये मकान बनाया हुआ था, लेकिन अभी हाल ही में जो तेरह, बारह, तेरह, चौदह या तेरह, चौदह, पंद्रह तारीख को जो अगस्त को जो भारी बारिश हुई, उस बारिश से मेरे मकान को भारी खतरा पैदा हो गया है। नीचे स्लाइड हो गया है, स्लाइड के कारण मेरे पिलरों तक दरारें आ गई है और हम रात को सोने के लिए अपने भाई के घर जाना पड़ता है। इतनी गंभीर हालत को देखते हुए हमें यहाँ डर है कि ये कभी भी गिर सकता है, मकान बिल्कुल गिरने के कगार पर है। तो मेरा सरकार से यही अनुरोध है, हाथ जोड़ के निवेदन है कि यहाँ पर पक्के डंगे का प्रावधान किया जाए ताकि हमारे घर को सेफ्टी हो सके और बचाव कार्य हो सके।
डर सा लगा रहता है। हम सिला के पड़ में देख लें चाहे, वहाँ पे जिस तरह से पानी का बहाव आया पीछे से घरों के घर टूट गए। तो मतलब ये ये डर मेरे अंदर ही नहीं, पूरे गाँव के अंदर जितने भी युवा हैं, जितने भी घर के बुज़ुर्ग हैं, सबके अंदर जो जो हैं, सबके अंदर ये है उनके दिल में कि कुछ भी हो सकता है। मतलब यहाँ पे तहसील से हमें मिले हुए हैं ये तरपाल वगैरह पर लेकिन इससे हमें नहीं लगता कि मतलब सिर्फ केवल इसी से हमारा हो सकता है ये ठीक, लेकिन ये जो सारा इसके लिए विशेष मतलब हम चाहते हैं कि सरकार कुछ स्कीमें बनाए या फिर।
रात को हम कभी तो सोते भी नहीं है ना तो हमारे को बहुत डर लगा रहता है। तो मैं सरकार से चाहती हूँ कि हमारी कुछ मदद की जाए ना।
कि मकान में सारी पूंजी लगा देता है तो ये तो इस हालत में नहीं है कि वो कुछ और कर सके। तो गवर्नमेंट जिसके मतलब कि जितना उचित हो सकते तो जितना हो सकता है तो हेल्प की जाए, फाइनेंशियली किया जाए थोड़ा सा।
स्थानीय नगर निगम पार्षद राजेंद्र मोहन ने बताया कि निगम सरकार के बजट का इंतजार कर रही है ताकि प्राथमिकता के आधार पर कल्यार गाँव में भूस्खलन प्रभावित घरों को सुरक्षित करने के लिए डंगा लगाया जा सके।
अभी भी सुरक्षित नहीं है इनके मकान। इन मकानों के आगे जो है, जो भूमि बही है, यदि इसके इन मकानों के आगे क्रेट डंगा, क्रेट वाल, ब्रिस्ट वाल नहीं लगती है तो ये मकान छोटी मोटी बारिश भविष्य में जो होगी उसमें भी ये मकान जो है ये खतरे की जद में है। राज्य सरकार से, जिला प्रशासन के पास मैं बार बार इस बात को रख रहा हूँ। और मुझे उम्मीद है कि जैसे ही कोई आर्थिक पैकेज मंडी जिला को मिलता है तो मेरी प्राथमिकता में ये गांव निश्चित रूप से होगा, क्योंकि ये सबसे आपदा शिला किप्पड़ के बाद कोई गांव है जिसको जो जिनको मकान मकानों को बचाने की प्राथमिकता है। मेरी प्राथमिकता जो है इस गांव को फिर से एक हरा भरा करने का और इनके चेहरों पे, इनके दिलो दिमाग में जो खौफ है, उस खौफ से मनोवैज्ञानिक रूप से इन लोगों को बाहर करने का जो है मेरा प्रयत्न है।